Good morning students, welcome back to my channel Passion for Education by Sushma Singh. Today we will read subject verb agreement, है ना। आज हम लोग सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ेंगे। Okay, so let's start this video. बच्चों, इस वीडियो से पहले आपको इससे पुरानी वाली वीडियो यानी कि इससे पहले वाली वीडियो आपको देखनी होगी, तभी आपके रूल्स के अकॉर्डिंग ये सारा कुछ समझ में आएगा। तो अच्छा बच्चों, रूल में मैंने क्या बताया था कि सिंगुलर जब सब्जेक्ट होता है तो हमारा वर्ब भी क्या होता है, सिंगुलर ही लगता है, है ना। और जब प्लूरल सब्जेक्ट होता है तो हमारा वर्ब भी प्लूरल ही लगता है, है ना। यानी कि जब हमारा सब्जेक्ट का और वर्ब का तालमेल होता है तभी हमारा सेंटेंस प्रॉपर बनता है। Okay, so a block of commercial project are coming up in Noida near our house, है ना। तो इसमें बच्चों एरर है या नहीं है, और है तो कहाँ है, है ना। आप देखिए, ढूंढिए, है ना। तो जैसे कि ये बनाया a block of commercial project, है ना, आर कमिंग इन नोएडा, है ना, are coming up in Noida, मतलब ये कि एक ब्लॉक है कॉमर्शियल प्रोजेक्ट का जो कहाँ पे बन रहा है बच्चों, नोएडा में, हमारे घर के पास, है ना। तो एक ब्लॉक है यानी कि सिंगुलर हो गया, है ना। जब सिंगुलर हो गया तो हमें वर्ब भी क्या करना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू रूल सिंगुलर ही लगाना पड़ेगा। That means यहाँ प्रोजेक्ट are नहीं आएगा, इज आएगा, है ना। तो बच्चों एरर किसमें है हमारे, किसमें है एरर, बी सेक्शन में, हमारे बी में एरर है ना। देखिए तो इसका आंसर क्या हुआ, आंसर is B. Okay, क्योंकि सब्जेक्ट के हिसाब से ही हमारा वर्ब भी लगेगा। Okay, so second, a series of plants have been growing along the path. अब इसमें बच्चों नो एरर, मतलब ये भी एक दे रखा है, ए आपको दे रखा है एक अ सीरीज ऑफ प्लांट्स, है ना, बी आपको दे रखा है have been growing, है ना, सी आपको दे रखा है अलोंग the path, और डी आपको दे रखा है नो एरर। तो अब इसमें एरर कहीं है या नहीं है, ये आप देखिए, है ना। तो इसमें एरर बच्चों कहाँ आ रहा है, जैसे अ सीरीज ऑफ प्लांट्स यानी कि पौधों की एक श्रृंखला, है ना, एक श्रृंखला that mean singular हो गया, है ना। तो जब सिंगुलर हो गया तो हमारा वर्ब भी कैसा लगेगा, सिंगुलर ही लगेगा ना। तो इसीलिए हमारा यहाँ पे have been ना लग के हैज बीन लगेगा, है ना, क्योंकि सिंगुलर है तो हैज बीन। अब अगर इसे और तरह से बनाएंगे तो हम ऐसे भी बना सकते हैं, जैसे प्लूरल में बनाएंगे तो plants have been growing along the path, है ना, तो ऐसे बना सकते हैं। लेकिन अगर हम सिंगुलर में ही बनाएंगे तब हम क्या लिखेंगे, a series of plants has been growing along the path, है ना। So answer is B.
है ना। यानी कि हमारा एरर किस में है बच्चों, बी में, यानी कि यहाँ पे हैव की जगह हैज लगेगा। ओके, तो जैसे कि ये यहाँ पे हैव, हैव की जगह आपको हैज लगेगा ये, है ना।